क्लास में हम लोगों ने Le Chatelier's Principle को शुरू कर दिया था। उसके तीन वेरिएशंस हम लोग पढ़ चुके थे। जैसे अगर आप लोगों ने रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में अगर चेंज किया तो किस तरीके से इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाता है और डिस्टर्ब हो जाने के बाद उस इक्विलिब्रियम को वापस से रीअटेन करने के लिए वो मेहनत करता है। ठीक है? अच्छा उसके अलावा फिर हम लोगों ने आपके चेंज इन प्रेशर और चेंज इन वॉल्यूम वाला टर्म पढ़ा था। तुम्हें लास्ट लेक्चर में जितनी भी थियरी बताई गई, सारी थियरी आपको आपके दिमाग में याद नहीं करनी है। बात देखो दो तरीके से होती है। डायरेक्टली किसी को रूल्स बता दिए जाएँ और उस इंसान को बोला जाए कि आप रट लो इन रूल्स को और जैसे जैसे सवाल आएँगे आप उसके हिसाब से सवाल बनाते जाना। ये टेक्निक से हो सकता है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट आपके सवाल बन जाएँ, बट अगर थोड़े से एडवांस लेवल के सवाल आ जाएँ तो थोड़े से भी मतलब अपर, मैं ये नहीं कह रही जे डबल एडवांस लेवल के, बट थोड़े से भी अगर एडवांस आ जाएँ, थोड़े से भी, जो सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड ना हो या फिर जो डायरेक्ट रूल्स बेस्ड ना हो, अनलेस एंड अनटिल आपको ये ना पता हो कि वो रूल पैदा कहाँ से हुआ है, डिराइव कहाँ से हुआ है, तो वहाँ पे हमारी जो गाड़ी है वो अटक जाती है। ठीक है, so therefore it is very necessary कि हमें पता हो कि कौन सी चीज़ कहाँ से डिराइव होकर आई है या मैंने वो रिजल्ट डायरेक्टली कैसे यूज़ किया है। बट एट the end जो चीज़ आपको अच्छे से पता होनी चाहिए वो ये रिजल्ट्स कैसे, जैसे तुम्हें ये पता होना चाहिए कि कल हम लोगों ने जो पढ़े थे रूल्स, उस रूल्स के मुताबिक सबसे पहला हमने जो पॉइंट पढ़ा था वो ये पढ़ा था चेंज इन कंसंट्रेशन। ठीक है, कि अगर कंसंट्रेशन में कोई चेंज किया गया तो, तो कंसंट्रेशन में चेंज करने के दो तरीके हैं। रूल नंबर वन ने क्या कहा था, आप रिएक्टेंट की क्वांटिटी को इंक्रीज कर दो या फिर आप प्रोडक्ट की क्वांटिटी को डिक्रीज कर दो। दोनों ही तरीकों से जो रिएक्शन है वो कैसी शिफ्ट होगी, फॉरवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। ठीक है, रूल नंबर टू हम लोगों का क्या कहता है कि आप रिएक्टेंट की क्वांटिटी कम कर दो या फिर आप प्रोडक्ट की क्वांटिटी को इंक्रीज कर दो। इस तरीके से भी आप रिएक्शन को क्या कर सकते हो, बैकवर्ड शिफ्ट कर सकते हो। सिंपल है, एक रूल याद करोगे दूसरा उसका उल्टा है। पॉइंट नंबर टू, मैंने सेकंड नंबर पे चेंज इन प्रेशर पढ़ा दिया था, है ना, बट फिर बाद में मैंने तुम लोगों से ये भी बोला था कि यार उसको काट दो क्योंकि चेंज इन प्रेशर मेरे को पढ़ाने की नीड नहीं थी। चेंज इन वॉल्यूम वाला कंसेप्ट पढ़ाने से ही चेंज इन प्रेशर और चेंज इन वॉल्यूम दोनों का दोनों ही डिराइव हो रहे थे। ठीक है, तो change in volume and pressure इसको हम लोग एक साथ ही बल्कि पढ़ेंगे। पॉइंट नंबर टू और थ्री को क्लब कर देते हैं। तो उससे मैंने तुमसे टोटल तीन कॉलम्स बनवाए थे, ठीक है। अच्छा, उसमें क्या करवाया था आप लोगों से, पहला अगर डेल्टा एन जी की वैल्यू ज़ीरो रही तो, ठीक है, ये पहला वाला कॉलम था आप लोगों के पास। अच्छा, दूसरा वाला कॉलम ये था कि अगर डेल्टा एन जी जो आपके हाथों में है, अगर इसकी वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो रही तो, और एक तीसरा वाला कॉलम ये था कि अगर डेल्टा एन जी की वैल्यू लेस देन ज़ीरो रही तो, याद आ रहा है बस। तो डेल्टा एन जी जब आपका लेस देन ज़ीरो होता है तो चाहे वॉल्यूम हो या चाहे प्रेशर हो, ठीक है, वो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। किस चीज़ के इंडिपेंडेंट हो जाते हैं आप लोगों के, के के या फिर आप कह सकते हो क्यू के। ना तो के के एक्सप्रेशन में वॉल्यूम का कहीं भी कोई नामो निशान आता है, ना तो क्यू के एक्सप्रेशन में, क्योंकि क्यू और के को निकालने का तरीका अलग-अलग तो नहीं है, तरीके तो दोनों यार सेम ही है, है ना। बस फर्क इतना है कि के इक्विलिब्रियम पे कैलकुलेट किया जाता है और क्यू किसी भी एनी पॉइंट पे कैलकुलेट किया जाता है, बट तरीका तो सेम ही है ना। तो दोनों ही इंडिपेंडेंट होते हैं, आ, किससे, के और क्यू पे। सो देयरफॉर अगर आपका डेल्टा एन जी बराबर ज़ीरो है तो आप वॉल्यूम को इंक्रीज डिक्रीज करो या प्रेशर को इंक्रीज डिक्रीज करो, it doesn't matter, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, अब अगर मान लेते हैं किसी का delta N G greater than zero है तो, तो डेल्टा एन जी अगर ग्रेटर देन ज़ीरो होता है तो वॉल्यूम का आपके क्यू के साथ इनवर्स रिलेशनशिप चलता है और प्रेशर का आपके क्यू के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप चलता है। बस ये कंसेप्ट काफ़ी है, जिन्होंने कल की क्लास देखी है उनको इसके आगे की स्टेप खुद ब खुद आती है। लेकिन अगर delta N G less than zero है तो वॉल्यूम का और क्यू का ये रिलेशनशिप डायरेक्ट हो जाता है और ऑब्वियस है कि फिर प्रेशर के साथ यही क्यू का या फिर के का रिलेशनशिप कैसा हो जाएगा, आपका इन्वर्स हो जाएगा। बस इसी सेम कंसेप्ट को अभी हम लोग यूज़ करेंगे और इसी सेम कंसेप्ट को यूज़ करते वक्त आज की हम लोग चौथी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। चौथी प्रॉपर्टी यानी कि एडिशन ऑफ इनर्ट गैस, ठीक है। अगर आपकी कोई भी केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे मेंटेन्ड है ऑलरेडी और उस रिएक्शन में अगर आप एक इनर्ट गैस ऐड कर रहे हो तो इनर्ट गैस के एडिशन से क्या फर्क पड़ेगा। सबसे पहला डाउट दिमाग में आने वाला, इनर्ट गैस ही क्यों ऐड कर रहे हैं, कोई दूसरी गैस क्यों हम ऐड नहीं कर रहे। तो देखिए इनर्ट गैस का फायदा एडिशन का ये होता है कि कभी भी आप लोगों को इस बात की टेंशन नहीं होती कि अरे यार ये मेरी गैस कहीं रिएक्टेंट से अगर मान लेते हैं उसने जाके रिएक्शन कर दी तो, है ना, अगर उसने हो सकता है मेरे प्रोडक्ट की जो गैसेज है उसके साथ रिएक्शन कर ली तो, है ना? ये इस तरीके की टेंशन हमें नहीं होती। और अगर आपने कोई दूसरी गैस यूज़ कर ली तो दिक्कत क्या आ जाती है? अगर ये गैस और वाली गैस इन दोनों ने आपस में रिएक्शन कर लिया और दोनों की रिएक्शन की वजह से आप लोगों का एक प्रोडक्ट बन गया तो फिर उस प्रोडक्ट की अपनी एक अलग इक्विलिब्रियम, उसके अपने एक अलग कैलकुलेशन वगैरह वगैरह। So we just skip that part, हम उस पार्ट को स्किप कर देते हैं। कौन से वाले? आपके उस टेंशन को कि आपने कोई दूसरी गैस को क्या किया है, ऐड किया है other than the inert gas. इसीलिए हम लोग इनर्ट गैस ऐड करेंगे क्योंकि इनर्ट गैस के एडिशन से कभी भी वहाँ पे कोई आ, दूसरी रिएक्शन शुरू नहीं हो जाती। इनर्ट गैस किसी दूसरी स्पीशीज़ के साथ इक्विलिब्रियम पे रिएक्ट नहीं करती और क्योंकि वो रिएक्ट नहीं करती तो फिर हमको उतनी टेंशन लेने की आवश्यकता ही नहीं है। ठीक है, क्या ये बात समझ में आ रही है? ओके, अब देखो एडिशन ऑफ इनर्ट गैस को भी आ, पहले तो दो केसेस में हम क्लासीफाई करते हैं, ढंग से इसके केसेस समझेंगे। पहला part addition of inert gas का इस बेसिस पे क्लासीफाई किया जाता है कि आपकी जो रिएक्शन आपको दी गई है, ठीक है, उसका डेल्टा एन जी क्या है, ठीक है, उसका डेल्टा एन जी क्या है। सबसे पहले तो रिएक्शन को इस हिसाब से आप क्लासीफाई कर लो कि उसका डेल्टा एन जी कितना है। अब जो भी उसका डेल्टा एन जी होगा, जो भी उसका डेल्टा एन जी होगा, या तो उसका डेल्टा एन जी ज़ीरो होगा या तो उसका delta N G not equal to zero होगा। ये दो केसेस होंगे। अब नॉट इक्वल टू ज़ीरो में आप लोगों का ये भी हो सकता है ना कि less than zero greater than zero, so वो बात की हमारी टेंशन है, बट ये भी हो सकता है, बट uh, फिलहाल या तो वो ज़ीरो है या तो वो ज़ीरो नहीं है। ठीक है, ओके डन। तो या तो वो ज़ीरो है या तो ज़ीरो नहीं है। अगर डेल्टा एन जी ज़ीरो है आपकी रिएक्शन का, तो आपके इनर्ट गैस की वजह से कभी भी कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, नो शिफ्ट। अच्छे से ध्यान में रख लो, किसी भी प्रकार से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रिएक्शन ना तो फॉरवर्ड जाएगी ना तो रिएक्शन बैकवर्ड जाएगी, वो जहाँ पर है वैसी की वैसी रहेगी, under any circumstances, no shift, बात ही खत्म। तो सबसे पहले जब भी आपको इनर्ट गैस का एडिशन करना हो, आप पहले ये चेक करेंगे कि कहीं उस रिएक्शन का delta N G equal to zero तो नहीं, क्योंकि अगर उस रिएक्शन का डेल्टा एन जी बराबर ज़ीरो है, इसका मतलब इनर्ट गैस के एडिशन से उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। जस्ट लाइक कि ऊपर में जब डेल्टा एन जी ज़ीरो था तो वॉल्यूम और प्रेशर के भी चेंज से आपके रिएक्शन केस में क्या होता था? नो शिफ्ट होता था। तो जब भी डेल्टा एन जी बराबर ज़ीरो आ जाए तो समझ लो वॉल्यूम का चेंज या फिर आपके प्रेशर का चेंज या फिर इनर्ट गैस का एडिशन या फिर रिमूवल व्हाटएवर कोई फ़र्क नहीं क्रिएट करेगा आप लोगों के किसमें, उस रिएक्शन में। ठीक है? ओके चलो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो पहली बात तो डेल्टा एन जी बराबर ज़ीरो के लिए तो देखो शटर हमने तुरंत डाउन कर दिया। अब यहाँ पे जो delta N G not equal to zero है, इसका क्या? डेल्टा एन जी जब भी not equal to zero होता है, तब तब हम लोग रिएक्शन को दो पार्ट्स में देखो अगेन क्लासीफाई करते हैं। फिर से रिएक्शंस को कितने पार्ट्स में क्लासीफाई किया जाता है? दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया जाता है। सबसे पहला पार्ट जो वो ये होता है कि आप इनर्ट गैस को addition of inert gas at constant volume ठीक है मतलब आप इनर्ट गैस को ऐड कर रहे हो, ठीक है इनर्ट गैस को मैं आईजी लिख देती हूँ एट कांस्टेंट वॉल्यूम कहीं कांस्टेंट वॉल्यूम पे तो ऐड नहीं कर रहे, करा जा रहा है, कहीं ये तो केस नहीं है, एक ये केस हो जाता है। और दूसरा केस यहाँ से ये अराइज होता है कि कहीं आपने आपकी इनर्ट गैस को, ठीक है कांस्टेंट प्रेशर पे तो ऐड नहीं किया है कांस्टेंट प्रेशर पे। ठीक है तो पहले मैं तुम्हें रूल्स बता देती हूँ एज यूजुअल मैं हमेशा पहले रूल्स बताती हूँ, फिर आगे उसका डिस्क्रिप्शन भी दे देती हूँ, लेकिन ये दो केसेस होते हैं। तो जब भी आप किसी भी क्वेश्चन पे इनर्ट गैस के स्पेशली काम करो तो इस बात का हमेशा तुम्हें ख्याल रखना है, ठीक है कि वो चीज़ आपके कांस्टेंट वॉल्यूम पे एडिशन की जा रही है कि वो चीज़ आपके कांस्टेंट क्या कहते हैं प्रेशर पे ऐड की जा रही है, ठीक है। इस बात का आपको बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर और कांस्टेंट वॉल्यूम से बहुत असर पड़ता है मतलब बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा। तो पहले तो रूल्स जान लेते हैं, जब जब हम रिएक्शन को कांस्टेंट वॉल्यूम पे इनर्ट गैस का एडिशन करवाएँगे, जब जब इनर्ट गैस खुद को कांस्टेंट वॉल्यूम वाली कंडीशन पे वो ऐड करवाएगी तो डेल्टा एन जी चाहे ग्रेटर देन ज़ीरो हो कि चाहे आपका delta N G less than zero हो, उसको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा और अगेन रिएक्शन में होगा बड़ा सा नो शिफ्ट। ठीक है, अगेन रिएक्शन में क्या हो जाएगा, बड़ा सा नो शिफ्ट। तो देखो एडिशन ऑफ इनर्ट गैसेस में कितनी आसान चल रही है हम लोगों की लाइफ, कैसे आसान चल रही है हम लोगों का, बड़ा ही प्यार से। अगर डेल्टा एन जी ज़ीरो हो जाता है तो भी नो शिफ्ट, और यहाँ पे डेल्टा एन जी आप लोगों का कांस्टेंट वॉल्यूम पे चाहे ग्रेटर देन ज़ीरो हो, लेस देन ज़ीरो हो, फिर भी वो क्या आ रहा है आप लोगों का नो शिफ्ट कांस्टेंट वॉल्यूम पे। ठीक है, किस पे, कांस्टेंट वॉल्यूम पर। ओके चलो ये भी डन हो गया।
अब बात आती है addition of inert gas at constant pressure. तो कांस्टेंट प्रेशर पे फिर क्या काम करेंगे? तो कांस्टेंट प्रेशर पे हम लोगों को यूज करना है use the rules of volume, ठीक है, use the rules of volume. अब ये वाली चीज सुनने में थोड़ी सी अजीब लग रही है कि क्या बोलना चाह रहे हैं, इसको समझते हैं। कल के क्लास में हम लोगों ने वॉल्यूम के चेंज के कुछ रूल्स पढ़े थे, बस वही सेम रूल्स आप यहाँ पे अप्लाई कर दो, खत्म टेंशन, ठीक है। हर पढ़ाने वाले का याद रखना रूल्स को बताने का तरीका अलग होता है। जैसे कई लोग इस चीज़ को ऐसे भी बताते हैं कि जहाँ पे, अ, नंबर ऑफ पार्टिकल इंक्रीज हो रहे हैं, रिएक्शन उस तरफ जाएगी, बट मैं देखो उस तरीके से काम नहीं करती हूँ। मेरा हमेशा ऐसा मानना है कि आप डेल्टा एन जी देखो, अ, बढ़ रहा है घट रहा है, डायरेक्ट और इनवर्स वेरिएशन के साथ काम करो, क्योंकि वो प्योर मैथमेटिक्स है, वो कोई ट्रिक नहीं है, वो आपको कभी भी धोखा नहीं देगी, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। बट पर्सन टू पर्सन ये चीज़ वेरी कर सकती है, सो डिपेंड्स कि तुम कहाँ से पढ़ रहे हो, कैसे पढ़ रहे हो। तो ये मेरे रूल्स हैं, तो use the rules of volume, खत्म, यहीं पे आपकी सारी कहानी खत्म। अब यहाँ पे ये मैंने रूल्स तुम लोगों को बता दिए। अब लेकिन, अब लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये आपने बोला कैसे कि addition of inert gas at constant volume में कोई शिफ्ट नहीं आएगा। मेरे कहने के अनुसार तो तुम ऑब्वियसली तुम चलोगे नहीं, we need a proof, हमें प्रूफ चाहिए कि आखिर क्यों आप लोगों ने ऐसा कहा कि कांस्टेंट वॉल्यूम में आपको कोई शिफ्ट नहीं कराना है, इसका रीजन क्या है, इसको जस्टिफाई करो। तो देखो इसका जस्टिफिकेशन बहुत ही सिंपल सा है। फिलहाल इतना तो हम जानते हैं कि डेल्टा एन जी अगर जीरो है तो उसके लिए तो बात करनी नहीं है, ठीक है। हमें बात करनी है delta N G greater than zero के लिए या फिर delta N G less than zero के लिए, बराबर है। अच्छा ठीक है, तो आ जाते हैं हम लोग। पहला हम लोगों ने बात की डेल्टा एन जी अगर आपका ग्रेटर देन जीरो हुआ तो। अब देखो ये बात तो तुम अच्छे से जानते हो, कल ही हम लोगों ने बात की है कि अगर delta N G greater than zero होता है तो क्यू का और वॉल्यूम का आपस में इनवर्स रिलेशनशिप चलता है। ये बात तो कल ही करके बैठे हैं हम लोग, राइट। यानी कि कैसा रहता है आप लोगों का के इक्विलिब्रियम, ठीक है, इक्वल टू सम ब्रैकेट और ब्रैकेट के बाद यहाँ पे वन अपॉन वॉल्यूम, ऐसा कुछ रहता होगा, तभी तो इनवर्स रिलेशनशिप की मैं बातचीत कर रही हूँ, है ना। अच्छा बराबर है। अब यहाँ पे के इक्विलिब्रियम और वॉल्यूम का इनवर्स रिलेशनशिप है। इस ब्रैकेट में क्या है, इस ब्रैकेट में क्या है, इस ब्रैकेट में आपके जो रिएक्टेंट हैं, ठीक है, आपके जो रिएक्टेंट हैं और जो आपके प्रोडक्ट है, ये यहाँ पे इस ब्रैकेट में उन रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट के क्या है, मोल्स है, ठीक है, जो कि ऑलरेडी एक कांस्टेंट है, जो कि ऑलरेडी एक कांस्टेंट क्वांटिटी है। ये आपने तो रिएक्शन के स्टार्टिंग में तय हो गया ना कि कितने रिएक्टेंट के मोल्स डाले गए हैं और कितना इक्विलिब्रियम पे कितना कितना डिसोशिएट हो गया, तो ये तो ऑलरेडी एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, ऊपर से तुम ये बोल रहे हो कि वॉल्यूम भी कांस्टेंट रखो, ऊपर से तुम ये बोल रहे हो कि वो वॉल्यूम भी कांस्टेंट रखो, मतलब तुम इस चीज को भी कांस्टेंट लेने को कह रहे हो। देखो ना, क्वेश्चन ही कह रहा है एट कांस्टेंट वॉल्यूम, मैं थोड़ी ना कह रही हूँ, क्वेश्चन ही कह रहा है ना एट कांस्टेंट वॉल्यूम। वो ब्रैकेट ऑलरेडी एक कांस्टेंट क्वांटिटी थी और ऊपर से वॉल्यूम पे वो इन्वर्सली डिपेंड करता था, ऊपर से तुम वॉल्यूम को ही कांस्टेंट ले रहे हो, वॉल्यूम ही तुम चाहते हो कि नहीं नहीं वॉल्यूम को कांस्टेंट ले लेते हैं, वॉल्यूम को कांस्टेंट ले लेते हैं। तो अब ऐसे में क्या हो जाएगा बताओ, वॉल्यूम को आपने कांस्टेंट ले लिया, वॉल्यूम को आपने कांस्टेंट ले लिया, तो अब अगर वॉल्यूम कांस्टेंट ले लिए तो ये जो पूरा का पूरा राइट हैंड साइड है, पूरा का पूरा आरएचएस क्या हो गया, कांस्टेंट आ गया। अब आरएचएस अगर कांस्टेंट आ गया तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि बेचारा के इक्विलिब्रियम, देयरफॉर आपका जो के इक्विलिब्रियम है वो के इक्विलिब्रियम फिक्स हो गया, वो एक कांस्टेंट हो गया। तो चाहे तुम इनर्ट गैस ऐड करो या चाहे तुम इनर्ट गैस नहीं ऐड करो, कांस्टेंट वॉल्यूम पे के इक्विलिब्रियम को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो फिक्स है मतलब वो फिक्स है, ठीक है। सो देयरफॉर के इक्विलिब्रियम वो बहुत ही क्या कहते हैं आप लोगों का प्यारा इंसान है, वो बोल देता है कि नहीं मुझे कोई तुमसे क्या कहते हैं गिला शिकवा नहीं है, मुझे तुमसे कोई टेंशन नहीं है, मैं कांस्टेंट हूँ कांस्टेंट रहूँगा, इसीलिए चाहे delta N G greater than zero ही क्यों ना रहे। तो for delta N G greater than zero के इक्विलिब्रियम को कोई दिक्कत नहीं है कांस्टेंट वॉल्यूम पर, वो फिक्स है मतलब फिक्स है। चलो अब the next पे बात कर लेते हैं। अगर केस नंबर टू, अगर डेल्टा एन जी की वैल्यू लेस देन जीरो होगी तो, अगर डेल्टा एन जी की वैल्यू लेस देन जीरो होगी तो ऐसे केस में होगा क्या, आप लोगों का जो के इक्विलिब्रियम होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है वॉल्यूम के, ठीक है। डिपेंड, मैं ये नहीं कह रही कि वी आएगा कि वी का स्क्वायर आएगा वी का क्यूब आएगा, वो तो इस बात पे डिपेंड करेगा ना मैंने रिएक्शन क्या ली है, ठीक है। हो सकता है वी की पावर सिक्स भी आ जाए, डिपेंड्स की रिएक्शन क्या ली गई है। बट डेल्टा एन जी अगर लेस देन जीरो है तो के इक्विलिब्रियम ऐसा कुछ ब्रैकेट होता है और यहाँ पे वॉल्यूम लिखा हुआ रहता है, है ना। अच्छा, तो ऐसे केस में अब तुम तो जानते हो कि इस ब्रैकेट में तो मोल्स हैं और मोल्स तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के इस रिएक्शन की स्टार्टिंग में ही फिक्स हो चुके हैं, राइट। इस रिएक्शन की स्टार्टिंग में ही क्या हो चुके हैं, फिक्स हो चुके हैं। तो देयरफॉर ये क्या होगा, इस रिएक्शन में आप लोगों का ये क्वांटिटी तो कांस्टेंट है, ऊपर से वॉल्यूम को तुम कांस्टेंट रखने की बात कर रहे हो, तो देयरफॉर इस केस में भी आपका के इक्विलिब्रियम क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, खत्म। तो देयरफॉर आपका के इक्विलिब्रियम, या फिर आप ये भी कह सकते हो आ, कि अगर आप इनर्ट गैस के डालने की वजह से इक्विलिब्रियम लेट से डिस्टर्ब हो गया, और लेट से अगर मैं यहाँ पे नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशन की बात करूँ तो नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशन पर इसी चीज को हम लोग क्यू कहेंगे। तो देयरफॉर आप ये लिख सकते हो कि क्यू कांस्टेंट है, क्यू को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, ठीक है, और आपका के इक्विलिब्रियम भी कांस्टेंट है, ठीक है, तो दोनों को ही कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो इसीलिए रिएक्शन ना तो फॉरवर्ड जा रही है ना तो रिएक्शन बैकवर्ड जा रही है, वो जहां पर है वो वहीं के वहीं पड़ी हुई है। जो रिएक्शन जहाँ पर है वो वहीं के वहीं पड़ी हुई है, बराबर। अच्छा, तो इस तरीके से आप जब भी कांस्टेंट वॉल्यूम की बात करते हो रिएक्शन में किसी भी प्रकार का आपको कोई शिफ्ट देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि वो डिपेंड ही नहीं कर रहा है वो, ठीक है, वो डिपेंड ही नहीं कर पा रहा है। अच्छा, अब आगे नेक्स्ट में आते हैं। जब हम कांस्टेंट प्रेशर की बात करते हैं तो what do you mean by the term constant pressure? आप कांस्टेंट प्रेशर को कैसे समझाओगे? तो देखिए, कांस्टेंट प्रेशर वाली चीज को समझते हैं। मान लेते हैं आपके पास एक है एग्जाम्पल के तौर पर ए, वो इक्विलिब्रियम में था बी के साथ, ठीक है। एट इक्विलिब्रियम आपके पास जो ए है, ए के तीन एटीएम का प्रेशर है, जो बी है उसका आपके पास एक एटीएम का प्रेशर है, सच that कि total pressure at equilibrium is right now four ATM. समझ रहे हो? अच्छा, अब तुमने क्या किया, ऊपर से इनर्ट गैस ऐड कर दी, ठीक है, आपने क्या कर दिया, ऐड कर दिया इनर्ट गैस को। कहाँ ऐड कर दिया, उस ए इक्विलिब्रियम बी में, इस यहाँ पर ऐड कर दिया। अब जब गैस ऐड होगी तो उस गैस एडेड गैस की वजह से भी तो एक प्रेशर आएगा, उस एडेड गैस की वजह से भी तो एक प्रेशर क्रिएट होगा। अच्छा, उस एडेड गैस की वजह से जो प्रेशर क्रिएट होगा वो प्रेशर अब क्या हो जाएगा, लेट से इस इनर्ट गैस का प्रेशर है, मान लेते हैं ये जो आप लोगों का इनर्ट गैस है, इस इनर्ट गैस का प्रेशर मान लेते हैं सेवन एटीएम है। तो अब, अब, अब नाउ आप लोगों का टोटल प्रेशर अब कितना हो गया, पहले का चार था, अब सात, अब ग्यारह एटीएम। बट हम इस प्रेशर को ग्यारह एटीएम नहीं कर सकते, बट इसको हम ग्यारह एटीएम we can not do. क्यों नहीं कर सकते बताओ? We can not do. क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमको we have to maintain constant pressure, we have to maintain constant pressure, हमको कांस्टेंट प्रेशर मेंटेन करना है। यानी कि आपको किसी भी हालत में टोटल प्रेशर चार एटीएम के ऊपर जाने नहीं देना है। अब क्या करोगे, टोटल प्रेशर तो चार एटीएम के ऊपर जाने दे नहीं सकते, और ये महाशय तो बोल रहे हैं कि यार प्रेशर तो ग्यारह तक जाना है। तो ऐसे में तुम खुद छोटा सा अपना भेजा ट्राई करो, छोटा सा, कि अगर प्रेशर को आपको कांस्टेंट रखना है लेकिन चीजों को इंट्रोड्यूस भी करना है, तो फिर क्या किया जाए, क्या किया जाए बताओ, फिर क्या, क्या किया जाए? जैसे कि अगर एक बस है, बस में आप लोगों को नए पैसेंजर्स ऐड भी करने हैं, लेकिन आपको भीड़ भी क्रिएट नहीं करनी है, ठीक है, आपको ज्यादा वहां पे हौच-पौच भी क्रिएट नहीं करना है। तो क्या तरीका है बताओ? तो एक ही तरीका है फिर तो, वो तरीका ये है कि आप शांति से बस को डबल डेकर कर दो, है ना। <coughs> ताकि जो नए लोग आएँगे वो ऊपर चढ़ जाए। तो सच that passenger भी इंक्रीज हो गए और आप लोगों का प्रेशर भी इंक्रीज नहीं हुआ। तो देयरफॉर अगर आप लोगों को प्रेशर को कांस्टेंट मेंटेन करना है तो इसका मतलब आपको वहाँ पर वॉल्यूम क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। चाहे पहले जितना भी वॉल्यूम रहा हो, अब आपको वॉल्यूम क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज, ताकि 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 देयरफॉर पार्टिकल्स जो मतलब आपके ऑलरेडी गैशियस पार्टिकल्स है, पार्टिकल्स कैन एक्सपैंड, ठीक है, ताकि वो पार्टिकल्स एक्सपैंड हो सके। और अगर पार्टिकल्स गैस के एक्सपैंड होंगे तो उनका प्रेशर घटेगा, और प्रेशर अगर घट गया तो टोटल प्रेशर को आप चार एटीएम या जितना भी आप मेंटेन करना चाहते हो वो आपके लिए मेंटेन कर पाना अब पॉसिबल होगा। सो, इससे कहने के लिए समझ में क्या आ रहा है, इससे ये समझ में आता है कि जब जब इनर्ट गैस को कांस्टेंट प्रेशर पे ऐड करने की कोशिश की जाती है तो उस कोशिश को आ, क्या कहते हैं, बरकरार रखने के लिए एक दिक्कत आ जाती है। वो दिक्कत ये कि हमें वॉल्यूम जैसी चीज़ को बढ़ाना पड़ता है, यानी कि वॉल्यूम जब तक आप बढ़ाओगे नहीं, कांस्टेंट प्रेशर जैसी चीज़ को आप मेंटेन करके नहीं रख पाओगे। So in order to maintain the constant pressure you have to increase the volume, you have to increase the volume. So therefore we are applying the rules of volume, ठीक है। इसीलिए हम यहाँ पे कौन से रूल्स अप्लाई करेंगे, वॉल्यूम के। एंड वॉल्यूम के रूल्स तुमको पहले से पता है क्या, अगर डेल्टा एन जी बराबर ग्रेटर देन जीरो है तो वॉल्यूम का आपके क्यू के साथ कैसा रिलेशनशिप, इनवर्स। अगर लेस देन जीरो है तो कैसा रिलेशनशिप, डायरेक्ट, और उसके अकॉर्डिंग फिर काम कर लो, है ना। और क्या जाता है तुम्हारा, बस खत्म। तो I just don't think कि इसमें अब किसी को कोई दिक्कत होगी। तो इस तरीके से हमने इनर्ट गैस का एडिशन पढ़ लिया। पहला, डेल्टा एन जी अगर जीरो होता है तो कोई शिफ्ट नहीं, कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है तो भी कोई शिफ्ट नहीं, कांस्टेंट प्रेशर पे होता है तो वॉल्यूम के रूल्स लगा देने ना, बस खत्म, ठीक है। कांस्टेंट प्रेशर पे, सॉरी, कांस्टेंट प्रेशर पे अगर होता है तो वॉल्यूम के रूल्स लगा देने का। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, कोई गड़बड़ नहीं, सारा हमारा काम हो गया। अभी जब हम लोग इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे तब ये चीज़ें ज़्यादा अच्छे से क्लियर होंगी, बातचीत पे उतना अच्छे से क्लियर नहीं होती है, ठीक है। जब आप इसके न्यूमेरिकल्स अप्लाई करोगे तब ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगे, अच्छा ऐसे अप्लाई करना है, ठीक है। कुछ न्यूमेरिकल्स मैं करके दिखाऊंगी और कुछ तुम लोगों को होमवर्क में दूंगी ताकि तुम्हें समझ में आए कि अच्छा कि क्या तुम लोग खुद लगा पा रहे हो क्या। दूसरों को लगाते हुए देखना इज़ अ डिफरेंट थिंग और खुद लगा पाना इज़ अ डिफरेंट थिंग, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग हमारे पांचवी प्रॉपर्टी पे, जिसकी वजह से इक्विलिब्रियम पर असर पड़ सकता है। वो पांचवी चीज क्या है?
पांचवा फैक्टर है कैटलिस्ट। ठीक है, कैटलिस्ट क्या होता है ये सभी को पता है। अब तुम लोगों की टेंथ स्टैंडर्ड तक एक माइंड में एक इमेज बनी हुई है कैटलिस्ट की कि कैटलिस्ट हमेशा रिएक्शन की रेट को इंक्रीज करेगा। देखो ऐसा नहीं होता। कैटलिस्ट दो प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव कैटलिस्ट, नेगेटिव कैटलिस्ट। अगर आप कोई पॉजिटिव कैटलिस्ट यूज कर रहे हो तो वो रिएक्शन की स्पीड को इंक्रीज करेगा, और अगर आप नेगेटिव कैटलिस्ट यूज कर रहे हो तो वो डिक्रीज भी करेगा। So catalyst always increases the speed, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो सबसे पहले अभी हम लोगों को क्या पढ़ना है, एडिशन ऑफ कैटलिस्ट। अगर आपने कोई कैटलिस्ट ऐड किया है तो उस कैटलिस्ट के ऐड करने पर आपके इक्विलिब्रियम को क्या कोई फर्क पड़ेगा क्या, और अगर उसको कोई फर्क पड़ेगा तो किस तरीके से अपने उस इफेक्ट को डिक्रीज, नलीफाई, अंडू या फिर कम करने की पूर्णतः कोशिश करेगा। कैसे बैकवर्ड जाएगा, फॉरवर्ड जाएगा, कब जाएगा बैकवर्ड, अगर जाएगा तो क्यों जाएगा, ये सारी बातचीत। तो सबसे पहले ये सारी बातचीत को हम लोग लगाम लगाते हुए ये देखते हैं कि आपकी जो इक्विलिब्रियम होती है, है ना, इक्विलिब्रियम पे जो भी रिएक्टेंट्स होते हैं या जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं, उन रिएक्टेंट या उन प्रोडक्ट का एक कंपोजिशन होता है, यानी कि रिएक्टेंट इतनी कंसंट्रेशन पे है इक्विलिब्रियम पे और इक्विलिब्रियम पे प्रोडक्ट की ये ये कंसंट्रेशन है। तो अगर आपने कोई कैटलिस्ट कभी डाला तो कैटलिस्ट के डालने की वजह से स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम में कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है कि इक्विलिब्रियम जो होता है वो उसको कभी कोई फर्क नहीं पड़ता, is not affected. ठीक है, is not affected due to by addition of catalyst. Addition of catalyst से इक्विलिब्रियम को कोई भी फर्क नहीं पड़ता। जैसे कंसंट्रेशन को थोड़ा बहुत पड़ता था, ऊपर नीचे हो जाती थी, है ना, वो अपने आप को रिस्टोर करने की कोशिश करती थी, फिर प्रेशर और वॉल्यूम की वजह से भी दिक्कतें आती थी, इनर्ट गैस की वजह से दिक्कतें आ जाती थी, लेकिन लेकिन आप लोगों के कभी भी क्या कहते हैं इक्विलिब्रियम को कैटलिस्ट से कभी फर्क नहीं पड़ता। वो कभी भी आप लोगों का जो कैटलिस्ट है वो कभी भी किसी भी इक्विलिब्रियम पॉइंट को डिस्टर्ब नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा, मतलब कभी नहीं करेगा। ठीक है, कभी नहीं मतलब कभी नहीं। और अगर कोई डिस्टर्बेंस ही क्रिएट नहीं हो रहा है, ठीक है, तो एज अ रिजल्ट वहां पे किसी भी प्रकार का आपको कोई शिफ्ट देखने को भी नहीं मिलेगा, नो शिफ्ट। ठीक है, चाहे delta N G greater than zero हो, लेस देन जीरो हो, इक्वल टू जीरो हो, कोई भी शिफ्ट तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों का जो रेट कांस्टेंट होगा, के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, वो फिक्स्ड रहेगा। ठीक है, आपका कैटलिस्ट सिर्फ और सिर्फ रिएक्शन की स्पीड बढ़ाता है। ठीक है, आप ये कह सकते हो कि स्पीड बढ़ने से रिएक्शन को अटेन करने के लिए जो टाइम चाहिए होता है, ठीक है, वो टाइम बढ़ा दे, टाइम डिक्रीज कर देता है।
ठीक है, जो आपको टाइम चाहिए रहता है, time required to attain equilibrium, मतलब पहले इक्विलिब्रियम में पहुँचने के लिए तुम्हें जितना भी समय लगता था, अब उस समय को वो क्या कर देता है, कैटलिस्ट डिक्रीज कर देता है। कैसे डिक्रीज कर देता है? वो रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देता है, ठीक है, in both forward and backward direction, both forward and backward direction. ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में स्पीड को इंक्रीज करेगा, अगर कोई रिएक्शन बैकवर्ड आना चाहती है तो बैकवर्ड डायरेक्शन में भी वो उसकी उतने ही अमाउंट से क्या करेगा, आपकी रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करेगा, ठीक है, सच that, such that कि के फॉरवर्ड और के बैकवर्ड का जो रेशो होता है, ये रेशो हमेशा कैसा रहेगा, कांस्टेंट। सो देयरफॉर कैटलिस्ट के एडिशन की वजह से उसको कोई दिक्कत नहीं है, वो अपना चिल रहता है एकदम। तो कैटलिस्ट के असर से आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब आखिरी हम लोगों को जो टॉपिक पढ़ना है वो ये कि अगर आपके पास, अ, टेम्परेचर का कोई एक फैक्टर है क्या, तो देखो टेम्परेचर वाले फैक्टर के वो डिटेल में हम पढ़ेंगे। जैसे आज का हमारा काम क्या है, फैक्टर्स अफेक्टिंग इक्विलिब्रियम को पढ़ना, यानी कि बेसिकली हम लोग Le Chatelier's Principle का सेकेंड पार्ट पढ़ रहे हैं। कुछ न्यूमेरिकल्स की आज प्रैक्टिस करेंगे, ये दो काम हम लोगों के रहेंगे। तीसरा काम हम लोगों का कल जो रहेगा वो ये रहेगा कि हमने जो ये Le Chatelier Principle पढ़ा, इस Le Chatelier's Principle की एप्लीकेशन क्या है। थोड़े बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रहेगा, शॉर्ट सा वीडियो रहेगा, कुछ छः सात एप्लीकेशंस उसकी पढ़ेंगे। उन छः सात एप्लीकेशंस में डायरेक्ट डायरेक्ट कई बार सवाल ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं एंट्रेंस एग्जाम्स वगैरह में। अच्छा, उसके अलावा अगेन कल न्यूमेरिकल प्रैक्टिस रहेगी हमारे फ्राइडे के दिन भी। सैटरडे के दिन हम लोग thermodynamics of a chemical equilibrium पढ़ेंगे, ठीक है, मतलब थर्मोडायनेमिक्स और इक्विलिब्रियम को किस तरीके से आपस में कोरिलेट किया जाता है ये हम सैटरडे के दिन पढ़ेंगे। तो वहाँ पे आपको टेम्परेचर वाली जो चीज़ है वो ज़्यादा डिटेल में पढ़ाई जाएगी। आज सिर्फ उतना ही पढ़ाया जाएगा जितनी मुझे इस टॉपिक को समझाने की आवश्यकता है, जितनी मुझे नीड है, बस। बाकी डिटेल हम लोग पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक्स वाले पार्ट में कि किस तरीके से थर्मोडायनेमिक्स वाला पार्ट और इक्विलिब्रियम आपस में कोरिलेटेड है, ठीक है। और मंडे को फिर एक और आखिरी टॉपिक साइमल्टेनियस इक्विलिब्रिया, और उसके बाद फिर आपकी केमिकल इक्विलिब्रियम समाप्त होती है। फिर नेक्स्ट चैप्टर आयोनिक इक्विलिब्रियम शुरू हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे कंटिन्यू करते हैं। तो टॉपिक देखो क्या बोल क्या रहा है आपसे, टेम्परेचर का क्या फ़र्क पड़ता है, तो आप ध्यान से सुनेंगे।
पहला पॉइंट, आपकी किसी भी रिएक्शन का जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू होती है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू यानी कि के पी की वैल्यू, के सी की वैल्यू, के एन की वैल्यू, के एक्स की वैल्यू, के पी सी की वैल्यू, इन वैल्यूज को कंसंट्रेशन के चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, अगर उस रिएक्शन का कुछ चेंज होता है कंसंट्रेशन के कम ज़्यादा होने से, तो क्यों चेंज होता है, क्या चेंज होता है, क्यू। फिर क्यू चेंज हो जाता है, फिर क्यू अपने आप को कुछ इस तरीके से एडजस्ट करता है कि वापस से वो इक्विलिब्रियम के उसी पॉइंट पे पहुंच जाए। यानी कि अगर तुम्हारे घर और तुम्हारे दोस्त के घर के बीच का मिड पॉइंट लेट से मेरा घर है, तो चाहे आजू बाजू और घर बन जाए, कंसंट्रेशन बढ़ जाए रिएक्टेंट या प्रोडक्ट साइड की, तो मेरा घर तो चेंज नहीं होगा। वो मैं अगर मिड पॉइंट हूं तो मैं मिड पॉइंट हूं, मैं बीच में हूं तो मैं बीच में हूं, बात खत्म। ठीक है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कंसंट्रेशन के चेंज होने से, प्रेशर के चेंज होने से, वॉल्यूम के चेंज होने से, एडिशन ऑफ इनर्ट गैस के आने से आपके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है, के पी के सी, इसकी जो वैल्यू होती है, इन वैल्यूज को कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छे से सुनेंगे, कभी कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर क्या ये वैल्यू कभी चेंज हो सकती है? डाउट। तो यस, ये वैल्यू चेंज हो सकती है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो इस वैल्यू को चेंज करने की औकात रखता है वो है टेम्परेचर। टेम्परेचर ही वो इकलौता आपका अभी तक का फिजिकल फैक्टर है, ठीक है, जो आपके इस के की वैल्यू को चेंज करने का दम रखता है। बाकी के लोग इस वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। वो आपका उस रिएक्शन के क्यू को अफेक्ट कर देते हैं, सच that की रिएक्शन कभी पीछे छूट जाती है, कभी आगे चली जाती है, फिर वापस से इक्विलिब्रियम पे आती है, ऐसा होता है। ठीक है, ऑटो वालों ने तुम्हें मिड पॉइंट से आगे छोड़ दिया, ऑटो वाले ने तुम्हें मिड पॉइंट से पहले छोड़ दिया, अगर आगे छोड़ दिया तो स्टॉप तक पीछे आना पड़ेगा, पीछे छोड़ दिया तो आगे जाना पड़ेगा, ये सब होगा। लेकिन कभी भी वो ये नहीं करेगी कि अरे भैया ऑटो वाले ने मुझको यहाँ छोड़ा है तो गवर्नमेंट आपके लिए स्टॉप आपका वहाँ शिफ्ट कर देगी, ऐसा नहीं होगा। तो लेकिन ये काम कौन कर सकता है? टेम्परेचर कर सकता है। टेम्परेचर के पास इतनी औकात है कि वो क्या करेगा, आप लोगों के आराम से किसको वेरी कर देगा, आपके के की वैल्यू को वेरी कर देगा। कैसे करेगा वो हम लोग सैटरडे के दिन सीखेंगे, बट आज हमें जितनी आवश्यकता है उतना पार्ट पढ़ते हैं। देखो टेम्परेचर के बारे में और ज़्यादा जानकारी हासिल करके फिलहाल तुम्हें कोई मतलब नहीं है, तो अभी Le Chatelier's Principle के लिए जितना जितना आवश्यक है उतना उतना उस चीज़ को देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट, आपको यहाँ पर एक चीज़ पता होनी चाहिए, वो ये होना चाहिए एक एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है और दूसरा वर्ड एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है। तो वैसे तो तुम लोगों को पता है, छोटी क्लासेस में तुम लोगों ने एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक तो पढ़ा ही होगा, बट uh, फिर से एक बार हम लोग uh, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमें एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक की कितनी आवश्यकता है ये भी देख लेते हैं। तो एंडोथर्मिक रिएक्शन में आ जाओ और एक्सोथर्मिक में आ जाओ। बेसिकली डेफिनेशन आपको पता है, so I am not going in the part of definition. Endothermic में आपको क्या होता है, आपका जो रिएक्शन है, ठीक है, आपका जो रिएक्टेंट है बेसिकली वो रिएक्टेंट हीट खाता है या फिर आप कह सकते हो हीट एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, तभी तो अपन बोलते हैं ना एंडोथर्मिक, रिएक्टेंट हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। और जो एक्सोथर्मिक होता है उस एक्सोथर्मिक रिएक्शन में आपकी जो पूरी रिएक्शन है उस पूरी रिएक्शन को हीट नहीं चाहिए, ठीक है, हीट नहीं चाहिए, ठीक है, उसको हीट नहीं चाहिए। एक्सोथर्मिक में आपका जो क्या कहते हैं प्रोडक्ट होता है, ठीक है, आप लोगों का जो प्रोडक्ट होता है वो जो प्रोडक्ट है, ठीक है, जो प्रोडक्ट है और जो रिएक्टेंट है, तो जो रिएक्टेंट होता है उस रिएक्टेंट की हैबिट होती है हीट को इवॉल्व करने की, हीट को क्या करने की, इवॉल्व करने की, बाहर निकाल देने की। और इसी चीज को मैं ऐसा भी तो लिख सकती हूँ कि अगर रिएक्टेंट ने हीट एब्जॉर्ब की तो इसका मतलब उस रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है, ठीक है, उस रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है उसने हीट इवॉल्व की, ठीक है, ऐसा लिखा जा सकता है। यानी कि कोई भी एक केमिकल रिएक्शन को बोथ डायरेक्शन में, अगर एक डायरेक्शन में आप उसको एक्सो बता रहे हो तो उसके रिवर्स डायरेक्शन में वो एंडो होगी, बराबर। अगर मैं कह रही हूँ बर्फ को पानी बनाना है, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बर्फ को हीट देनी पड़ेगी। तो अगर मैं इसका रिवर्स बोलूं कि पानी को वापस से बर्फ बनाना है तो इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, पानी के अंदर से हीट निकालनी पड़ेगी। रिवर्स होता है ना केमिकल रिएक्शन में ये चीज। तो देयरफॉर अगर मैं ऐसा कह रही हूँ कि रिएक्टेंट ने हीट एब्जॉर्ब की है तो I can say that कि उसी केमिकल रिएक्शन का जो प्रोडक्ट होगा उसने हीट क्या की होगी, इवॉल्व की होगी। एंड सिमिलरली इसी सेम आर्ग्यूमेंट पे रहते हुए यहाँ पे हम लोग इस चीज को लिख सकते हैं, बराबर। ये मैंने लिख दिया। तो क्यों ऐसा लिख रहे हैं, क्योंकि किसी भी रिएक्शन का अपोजिट होता है। ऐसा नहीं होता कि एक रिएक्शन एक डायरेक्शन में फॉरवर्ड है दूसरे डायरेक्शन में भी फॉरवर्ड है। अगर एक डायरेक्शन में फॉरवर्ड है तो दूसरे डायरेक्शन में फिर वो बैकवर्ड रही होगी। तो देखो, जब ये ऐसा लिखा जाता है कि रिएक्टेंट ने हीट एब्जॉर्ब की तो इसका रिप्रेजेंटेशन कैसा होता है, इसका रिप्रेजेंटेशन कुछ इस प्रकार से होता है कि आपके पास रिएक्टेंट है लेट से A plus B, A plus B और यहाँ पे लिखा हुआ है 56 किलो जूल, यानी कि रिएक्टेंट में कुछ ऐड किया है, ठीक है, ये ऐसा इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। और बाजू में अगर मुझे एक्सोथर्मिक है ये चीज तो ये इसका रिप्रेजेंटेशन फिर कैसा होगा, हीट इवॉल्व की ना तो माइनस फिफ्टी सिक्स किलो जूल। तो आपको इस तरीके के रिएक्शंस को देखकर पहचानते आना चाहिए कि अगर ऐसा लिख कर दिया गया है तो आपकी रिएक्शन एक्सोथर्मिक है कि आपकी रिएक्शन एंडोथर्मिक है, क्योंकि ये यूजफुल रहता है, ठीक है, क्योंकि ये यूजफुल रहता है, आपको पहचानते आना चाहिए कि आपकी रिएक्शन एक्सोथर्मिक है कि आपकी रिएक्शन एंडोथर्मिक है। इस रिएक्शन को देखकर, कई बार सिर्फ रिएक्शन दे देता है, लिखकर नहीं देता कि रिएक्शन एंडो है कि एक्सो है, आपको रिएक्शन को देखकर आइडेंटिफाई करते आना चाहिए इस वजह से। तो सिमिलरली नीचे में प्रोडक्ट ने हीट इवॉल्व की, तो प्रोडक्ट साइड में बातचीत होगी, रिएक्टेंट साइड को छोड़ दो, और प्रोडक्ट साइड में इवॉल्व यानी कि माइनस और लेट से 56 किलो जूल, ठीक है, इतनी हीट इवॉल्व की। और प्रोडक्ट ने अगर हीट एब्जॉर्ब की तो ये इस तरीके से आप उसको लिखोगे। तो रिएक्शन एंडो है कि एक्सो, ये आप इस प्रेजेंटेशन से आपको पहचानना है। ये प्रेजेंटेशन आपको कई बार देखने को मिलेगी, ठीक है, इस प्रेजेंटेशन से आपको पहचानना है। और उसके अलावा जब तुम थर्मोडायनेमिक्स पढ़ोगे तो थर्मोडायनेमिक्स में एक टर्म आपकी लाइफ में और आएगा, वो एक टर्म होगा डेल्टा एच, ठीक है, वो एक टर्म क्या होगा आप लोगों का, डेल्टा एच। तो ये जो डेल्टा एच होता है, ये डेल्टा एच की जो वैल्यू होती है वो एंडोथर्मिक रिएक्शंस के लिए पॉजिटिव होती है और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के लिए इसी डेल्टा एच की वैल्यू निगेटिव होती है। तो मैंने तुम्हें क्या किया है, सारे बेसिकली नियम बता दिए हैं जिस नियम से आप ये पता लगाओगे कि एक रिएक्शन एंडो है कि एक्सो है, है ना, एक रिएक्शन एंडो है कि एक रिएक्शन आपकी एक्सो है, बराबर। चलो ठीक है, ये हो गया। अब इससे हम लोगों के Le Chatelier's Principle का क्या लेना देना, तो वो लेना देना भी समझ लेते हैं, इसका किस तरीके से रहेगा। सबसे पहले Le Chatelier's Principle को ध्यान से समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी कंफ्यूजिंग पॉइंट यही है, कंफ्यूजन सबसे ज़्यादा यहीं पर होता है। अब देखो वो चीज़ क्या है, आप लोगों के पास कोई भी एक रिएक्शन दी हुई है, वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक्सो होगी और दूसरे पर्टिकुलर डायरेक्शन में वो एंडो होगी, ठीक है। अच्छा, अब इस चीज को समझते हैं कैसे। फॉर एग्जाम्पल आपको मैंने ये कहा कि आपके पास N2 है प्लस आपके पास 3H2 है, ये इक्विलिब्रियम में है किसके साथ, 2 टाइम्स ऑफ NH3 के साथ। इस रिएक्शन को बोला गया कि अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में तुम जाओगे तो तुम एक्सो कहलाओगे, और अगर टू एन एच थ्री से वापस N two plus three H two के तरफ यानी कि बैकवर्ड अगर आप आते हो तो तुम एंडो हो, ठीक है। फॉरवर्ड जाने पे वो रिएक्शन एक्सो है और बैकवर्ड आने पे वो रिएक्शन एंडो है। तो अब आपको क्वेश्चन ये पूछा गया कि एंडोथर्मिक कब फेवरेबल होगा, मतलब रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब फेवरेबल होगी, ठीक है। टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे ऑप्शन नंबर वन, कि टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे ऑप्शन नंबर टू, ठीक है, किस काम के लिए, for, for forward direction, for forward direction, ताकि रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा सके, इसके लिए क्या करना है। तो बहुत ही सिंपल सा है, अपने एग्जाम्पल पे पूरा कंसंट्रेट करो। फॉरवर्ड डायरेक्शन का मतलब इस क्वेश्चन में बोला गया है एक्सोथर्मिक। ऐसा रट्टा मत मार लेना कि फॉरवर्ड का मतलब होता है एक्सोथर्मिक, ऐसा मत रटना, क्वेश्चन में दिया होगा, ठीक है, कुछ ना कुछ ऐसी हिंट दी होगी जिससे आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्वेश्चन में लिख कर दिया है एक्सोथर्मिक। एक्सो का मतलब क्या है हिंदी भाषा में? एक्सो का मतलब है उसको हीट नहीं चाहिए, है ना। एक्सो का मतलब है कि उसके पास जितनी भी हीट उसके अंदर है, उसके पास जो भी हीट है, जो भी हीट है, जो भी हीट है वो बाहर निकाल रहा है, ठीक है, वो बाहर निकाल रहा है। अब स्पेलिंग हो सकता है गंदी गंदी हो हिंदी की, बहुत सालों से नहीं लिखी है, मैं तो भूल भी गई उस कैसे मात्रा वगैरह लिखा लिखते थे, ठीक है। जो भी हीट है वो बाहर निकाल रहा है, जो पहले से उसके अंदर हीट कंटेंट था वो ऑलरेडी बाहर निकाल रहा है। अब ऐसे में खुद अपनी बुद्धि लगाओ, तुमने अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया तो टेम्परेचर इंक्रीज करने का क्या मतलब होता है? तुम और हीट दे रहे हो पगले समान। मैं बोल रही हूँ अरे भैया मुझको और मिठाई नहीं खानी है, मत खिलाओ, और तुम जबरदस्ती खिलाए जा रहे हो, मतलब तुम अपोजिशन में काम कर रहे हो मेरे। तो रिएक्शन बोल रही है मैं एक्सो हूँ, मुझको हीट नहीं चाहिए, तो कुछ ऐसा करो जिससे उसकी हीट निकलने में मदद हो, ऐसा ना करो कि जिससे और हीट दे जा रहे हो गधे समान। तो सोचो क्या करोगे तुम? अगर तुमने टेम्परेचर बढ़ाया तो इसका मतलब होता है आपने हीट सप्लाई की, आपने क्या की, हीट सप्लाई किया, है ना। और अगर आपने टेम्परेचर घटाया इसका मतलब आपने हीट रिमूव की। तो एक्सो को क्या चाहिए? एक्सो को तो हीट को बाहर निकालना है, तो बाहर निकालने के लिए क्या फेवरेबल रहेगा उसके लिए? लो टेम्परेचर फेवरेबल रहेगा। तो इसका मतलब अगर आप चाहते हो कि आपकी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाए तो आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, उस पर्टिकुलर गिवन कंडीशंस के लिए टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है। दो मिनट रुको जरा।
चलो कंटिन्यू करते हैं, बस खत्म। तो इसका मतलब ये रिएक्शन फॉरवर्ड तब जाएगी जब आप यहाँ पर टेम्परेचर को क्या करोगे, डिक्रीज करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों को चीज़ों क्या करनी पड़ती है, सोचनी पड़ती है, ठीक है। तो अगर आपको टेम्परेचर डिक्रीज करोगे तो डिक्रीज करने से क्या होगा, रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी। रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी, इसका मतलब अमोनिया मोर क्वांटिटी में बनेगा, है ना। एनएच फॉरवर्ड में तो अमोनिया ही है, ठीक है। तो therefore more ammonia is formed. बस ऐसे ही सोचना पड़ता है। मैं इस टेम्परेचर वाले में देखो कोई रूल्स नहीं बनाती हूँ, क्योंकि जब मैं खुद भी इलेवेंथ में थी मेरे नोट्स कॉपी में भी रूल्स लिखे हुए थे कि जब भी टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रिएक्शन को फॉरवर्ड लेके जाना, बैकवर्ड लेके जाना, बट इतने सारे रूल्स एग्जाम में याद रख पाना is very difficult task, so I just don't do. मैं नहीं करती, ये मेरा खुद का बनाया हुआ, खुद की खोपड़ी लगाई हुई चीज़ है कि इस तरीके से आप क्या करो, उसके साथ डील करो। रीज़न क्योंकि Le Chatelier's Principle क्या कहता है, बस खत्म। एक क्वेश्चन और करते हैं ताकि थोड़ी सी हेल्प मिल जाए इस काम में तुम्हें। <clears throat> देखो रिएक्शन दी हुई है आपके पास N2 plus यहाँ पे O2। आपको इस बार रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में एंडो दिया है और इस बार रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सो दिया है। क्वेश्चन में कई बार ऐसा लिखकर नहीं आता है तो इसके अलावा कुछ ना कुछ हिंट होगी ज़रूर जिससे आप इसको पहचान सको। हम लोग बात करेंगे उस बारे में भी जब हम लोग वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस के साथ डील करेंगे, ठीक है। ओके, अभी यहाँ पे तुमसे ये पूछा जाएगा कि एनओ का फॉर्मेशन फेवरेबल होना चाहिए। एनओ का फॉर्मेशन क्या होना चाहिए, फेवरेबल होना चाहिए। So what will be the condition, what will be the conditions. तो कंडीशंस की बात कर रहा है, स्पेसिफिकली टेम्परेचर की बात नहीं कर रहा। तो ऐसे में जितनी भी कंडीशंस आप बना सकते हो, कंसंट्रेशन वगैरह वगैरह सबकी सब बना लो, बट पहले टेम्परेचर की बना लेते हैं क्योंकि पहला टॉपिक हम टेम्परेचर का पढ़ रहे थे, ठीक है। आ जाओ। तो एनओ के फॉर्मेशन फेवरेबल होना चाहिए, याद रखना। तो सबसे पहले एनओ है कहाँ? एनओ भाई तो प्रोडक्ट साइड में बैठे हुए हैं, अच्छा चलो ठीक है। अब प्रोडक्ट साइड की रिएक्शन आपको दी हुई है एंडोथर्मिक। एंडो का मतलब क्या होता है?
उसको हीट एब्जॉर्ब करना बहुत अच्छा लगता है। हीट एब्जॉर्ब का चाह करना वो चाहता है। अब तुम बताओ टेम्परेचर जब आप ये देखो, ये ऊपर लिखा है अपन ने, टेम्परेचर घटाने का मतलब होता है उसके अंदर से हीट निकालना, और टेम्परेचर बढ़ाने का मतलब क्या होता है कि उसको और हीट देना। तो ऐसे में एंडोथर्मिक वो है तो एंडोथर्मिक को क्या अच्छा लगेगा कि कोई और उसको हीट और लाके देता जाए देता जाए देता जाए, है ना? तो ऐसे में इस बार टेम्परेचर जब आप इंक्रीज करोगे तो टेम्परेचर इंक्रीज करने का मतलब आप हीट सप्लाई कर रहे हो, और वो तो हीट को पसंद भी करता है तो वो इस हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इसका मतलब एनओ का फॉर्मेशन अगर आपको करना है तो पहली कंडीशन आपको टेम्परेचर इंक्रीज करना पड़ेगा। ठीक है, हो गया डन डन। दूसरी, प्रेशर और वॉल्यूम के साथ क्या करना पड़ेगा? तो आप इस क्वेश्चन का डेल्टा एन जी देख लो, कितना है? ज़ीरो। चेक करो, दिख रहा है क्या? हाँ, डेल्टा एन जी ज़ीरो है। जब जब डेल्टा एन जी ज़ीरो होता है, ठीक है, no effect of pressure and volume, ठीक है, आपके प्रेशर और वॉल्यूम का कोई असर नहीं पड़ेगा, बराबर। चलो तीसरे पॉइंट में आ जाते हैं, कंसंट्रेशन। अच्छा चलो ठीक है, मैं चाहती हूँ एनओ ज्यादा से ज्यादा बने, यानी कि मैं चाहती हूँ रिएक्शन कौन से डायरेक्शन में प्रोसीड करे, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि एनओ फॉरवर्ड साइड में है। तो ऐसे में कंसंट्रेशन का रूल क्या कहता है, रिएक्टेंट को कम करते जाओ और प्रोडक्ट, सॉरी, रिएक्टेंट को कम, प्रोडक्ट को कम करते जाओ और रिएक्टेंट बढ़ाते जाओ। तो आप क्या कर सकते हो, N2 और O2 इसकी कंसंट्रेशन को आप क्या कर सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो। और इसके अलावा आप ये भी कर सकते हो कि उस रिएक्शन में जैसे जैसे NO बनता जा रहा है वैसे वैसे आप उसकी क्वांटिटी को निकालते जाओ, प्रोडक्ट कम करते जाओ। ऐसे में भी आप क्या कर सकते हो, रिएक्शन को फॉरवर्ड ले जा सकते हो। डी केस, आपकी उस रिएक्शन के इनर्ट गैस का कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो क्योंकि यहाँ पे डेल्टा एन जी बराबर जीरो है तो no effect of inert gas addition, तो इनर्ट गैस के एडिशन का भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। क्या ये बात समझ में आ रही है? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो, इस तरीके से आप टेम्परेचर वाले क्वेश्चन को डील किया करो। पहले किस डायरेक्शन में वो आपको जाने को कह रहा है वो देखो, उस डायरेक्शन में रिएक्शन एक्सोथर्मिक है कि एंडोथर्मिक है ये देखो। उसके बाद आप ये देखो कि अगर रिएक्शन एंडो है उस डायरेक्शन में तो उसको हाई टेम्परेचर चाहिए, और अगर उस डायरेक्शन में रिएक्शन एक्सो है तो उसको लो टेम्परेचर चाहिए। लगे तो एक छोटा सा रूल अपन ये बना सकते हैं अपने खुद के पर्सनल लेवल पर, वो ये कि एंडो वाले को हमेशा हाई टेम्परेचर चाहिए होगा, टी इंक्रीज, और जो एक्सो वाले हैं उसको कैसा चाहिए होगा, लो टेम्परेचर चाहिए होगा। बाकी के कुछ न्यूमेरिकल्स जब हम लोग इक्विलिब्रिया थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम पढ़ेंगे तब उसके साथ करेंगे तो ज़्यादा आसान लगेगा तुमको, ठीक है। और उसके बाद एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। ये देखो, एक रिएक्शन आ जाती है तुम्हारे सामने, N H four C L that is ammonium chloride, ये आपके पास है, ठीक है। इस अमोनियम क्लोराइड को, आ, रुको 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 रुको, हम्म, इस अमोनियम क्लोराइड में आ, मैंने पानी डाल दिया क्योंकि अमोनियम क्लोराइड आपका सॉलिड होता है, और यहाँ पे मैंने लिख दिया सम अमाउंट ऑफ हीट, और ये मैंने रिएक्शन इस तरीके से लिख दी, और ये हो गया आपका N H four C L aqueous. उस वक्त लेफ्ट साइड में वो सॉलिड था। तो अब आपको ये बताना है कि आप चाहते हो, ठीक है, आप चाहते हो कि more amount of N H four C L should, should be soluble, ठीक है। आप चाहते हो कि आपका N H four C L यानी कि ये ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में क्या होना चाहिए, सोल्यूबल होना चाहिए वाटर में। तो फेवरेबल कंडीशंस क्या होंगी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, आप क्या कहोगे कि फेवरेबल कंडीशंस क्या देंगे आप? ये आपका एक सवाल आ गया यहाँ पे। आप कैसे टैकल करोगे इसको? तो सबसे पहले आप समझिए कि क्वेश्चन में आपको बोल क्या रहा है, ठीक है। क्वेश्चन में यहाँ पर हीट लिख कर दी हुई है। अब ऊपर की चार्ट में आ जाओ, ये जो लिखवा के दिए थे आपको, कहाँ गया कहाँ गया, ये गया। जब जब यहाँ हीट लिख कर आती है इसका मतलब रिएक्शन कैसी है, एंडोथर्मिक है, ठीक है। इसका मतलब रिएक्शन कैसी है, एंडोथर्मिक है। तो इससे हमको ये समझ में आ गया कि हाँ यहाँ पे क्या हो जाएगा, ठीक है, आप लोगों का जो रिएक्शन है वो एंडोथर्मिक है। पहली कंडीशन तो हमको ये समझ में आ गई। और अभी अभी ऊपर तुमको कुछ लिखवा कर दिया गया है क्या, कि एंडोथर्मिक को हाई टेम्परेचर लगता है, तो तुम टेम्परेचर बढ़ा दो, यही उसकी फेवरेबल कंडीशन है। तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे N H four C L क्या हो जाएगा बोलो, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, डिसॉल्व होगा, किसमें, पानी में, खत्म, ठीक है, खत्म, बराबर है। अच्छा, सिमिलरली अगर यही एक क्वेश्चन होता, जैसे ये आपका इस क्वेश्चन का ए पार्ट, अब इसी सेम क्वेश्चन का बी पार्ट, बी पार्ट कैसा लिख दिया हमने, C A C L two plus aqueous, ठीक है, ये आपका C A C L two calcium chloride solid है, और यहाँ पे C A C L two ये एक्वस में कन्वर्ट हो गया और मतलब लिक्विड स्टेट में आ गया प्लस हीट। अब बताओ इसके लिए फेवरेबल कंडीशंस क्या होगी।
अब देखो हीट आपको प्रोडक्ट साइड में लिखकर दी गई है है ना? और जब भी आपको हीट प्रोडक्ट साइड में लिखकर दी है, देखो चार्ट चेक करो। अब पेपर में तो चार्ट चेक करोगे नहीं ना, इसलिए सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। तो इस तरफ़ अगर हीट है, इसका मतलब ये रिएक्शन कैसी है? एक्सोथर्मिक ठीक है? तो अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन को अगर आप फॉरवर्ड ले जाना चाहते हो, ठीक है? अगर आप रिएक्शन को और मतलब फॉरवर्ड लेके जाना चाहते हो तो इसका मतलब आपको टेम्परेचर वहाँ क्या करना पड़ेगा? डिक्रीज अब जितना टेम्परेचर डिक्रीज करोगे, ठीक है? आ, क्या कहते हैं? <clears throat> उतनी ज़्यादा रिएक्शन आपकी क्या होगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। ठीक है? ये हो गया। बस और कुछ भी नहीं था इसमें। तो चीज़ें सिंपल रहेंगी, कोई ऐसा खासा कठिन नहीं रहेगा। बस उस चीज़ को शांति से हमें समझना रहेगा कि वो बोलना आखिर आपसे चाह क्या रहा है। ठीक है? अगर तुम उसको ऐसा करोगे कि नहीं, ये तो ऐसा कोई टॉपिक है जो छू बनतर समान मेरे दिमाग में घुस जाए तो ऐसा नहीं होगा। थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। एक और इलस्ट्रेशन लेते हैं। वो देखो क्या है। आप लोगों के पास एक रिएक्शन इक्विलिब्रियम में दी हुई है। इसका क्वेश्चन फ्रेम करने में शायद टाइम लग जाएगा। देखते हैं अगर फ्रेम हो गया तो अच्छी बात। दिमाग में आ तो रहा है, नहीं हुआ तो फिर बाद में देख लेंगे। ये इक्विलिब्रियम में है। यहाँ पे इसकी डेल्टा एच की वैल्यू कुछ तो दी होगी बट निगेटिव में है। ठीक है? अच्छा मुझे डेल्टा एच की वैल्यू या तुम्हें डेल्टा एच की वैल्यू रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, वो एक्सपेरिमेंटली मतलब डिटरमाइंड टर्म होता है, वो आप को हमेशा पेपर में लिखकर मिलेगा। ठीक है ना? अच्छा अब उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन में तुमसे ये पूछा जा रहा है कि मान लेते हैं <clears throat> कि आप लोगों को रिएक्शन को बैकवर्ड डायरेक्शन में लेकर जाना है, ठीक है? आपको रिएक्शन को कहाँ लेकर जाना है? बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करना है। तो बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करने के लिए फेवरेबल कंडीशन क्या होगी? तो सबसे पहले तो ये पहचानो रिएक्शन क्या है। तो डेल्टा एच क्योंकि इस क्वेश्चन का नेगेटिव है, इसका मतलब ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। कौन से डायरेक्शन में? फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है? अब लेकिन आप लेकर जाना चाहते हो उसको बैकवर्ड में, तो जो चीज फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्सो है तो उसके उल्टे डायरेक्शन में ज़रूर क्या रही होगी? एंडो रही होगी, ठीक है? उसके उल्टे डायरेक्शन में ज़रूर क्या रही होगी? एंडो रही होगी। अच्छा, अब एंडो को बोलो क्या चाहिए? एंडो को चाहिए हाई टेम्परेचर। तो टेम्परेचर आप इंक्रीज करो, रिएक्शन आपकी क्या हो जाएगी? बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है? ये हो गया आप लोगों का, ठीक है? तो आप अगर हाई टेम्परेचर पे लोगे तो आपका NO2 का फॉर्मेशन फेवरेबल होगा। अगर आप लो टेम्परेचर पे जाओगे, क्योंकि एक्सो को तो लो टेम्परेचर चाहिए होता है, तो N2O4 का फॉर्मेशन फेवरेबल होगा। और ये इसीलिए बताया जा रहा है क्योंकि पेपर में सवाल को, को कैसे पूछा जाता है, NO2 एक गैस है जिस गैस का कलर रेडिश ब्राउन कलर का होता है, ठीक है? और जो N2O4 है ये भी आपकी गैस है, बट ये कलरलेस गैस होती है। तो क्वेश्चन पेपर में आपसे पूछा जाएगा कि बताइए ज़्यादा से ज़्यादा रेडिश ब्राउन गैस बने, इसकी क्या कंडीशन रखी जाए। तो आप कंफ्यूज हो जाओगे यार रेडिश ब्राउन कौन है, तो पहले तो पता होना चाहिए रेडिश ब्राउन कौन है। दूसरा ये पता होना चाहिए कि रिएक्शन एक्सो किस डायरेक्शन में, एंडो किस डायरेक्शन में, जो कि इस क्वेश्चन में नहीं दिया। बट it doesn't mean कि आप पता नहीं लगा सकते। आपको डेल्टा एच दिया था, डेल्टा एच निगेटिव है, मतलब वो आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए निगेटिव दिया है, तो इसका मतलब अपोजिट में आपने पता लगा लिया बस। और एंडो के लिए तो टेम्परेचर आपको हाई चाहिए, ठीक है। तो आप जितना हाई टेम्परेचर करोगे उतनी ब्राउन ब्राउन कलर की डार्क इंटेंसिटी की आपको गैस मिलेगी, और जितना टेम्परेचर लो करोगे उतनी कलरलेस गैस आपके हाथ में आएगी। जैसे एक एग्जांपल इसका और ले लेते हैं, ये आपको एक कॉम्प्लेक्स दिया हुआ है कोबाल्ट का, ठीक है, एच टू ओ यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे टू प्लस, ये लेट से यहाँ पे मैंने लिख दिया एक्वस प्लस इसमें क्लोराइड आयंस हम लोगों ने डाले हैं, तो सच that एक इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हुआ और यहाँ बना C O C L four two negative, ठीक है, एक्वस और plus six H two O, वो मैं लिख नहीं रही हूँ फिजिकल स्टेट, बट इस क्वेश्चन का डेल्टा एच आपको दिया हुआ है पॉजिटिव, ठीक है, और कलर वगैरह यहाँ पे आपको दे दिया है कि ये कॉम्प्लेक्स खुद पिंक कलर का है और ये जो C O C L four whole twice two negative बनेगा ये ब्लू कलर का है। अब आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि फॉर्मेशन ऑफ, अच्छा नीचे दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, फॉर्मेशन ऑफ, अगर आपको ब्लू नहीं पिंक कलर चाहिए, अगर आपको फॉर्मेशन ऑफ पिंक कलर होना तो बताओ फेवरेबल कंडीशंस क्या रहेगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया। तो आप कैसे करेंगे बताओ। सबसे पहले तो पहचानो कि रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्सो है कि एंडो है। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में देखो डेल्टा एच पॉजिटिव दिया है, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन एंडो है, यहाँ आगे जाने के लिए आपकी रिएक्शन कैसी है, एंडो है। और ऐसा पीछे अगर आना चाहते हो तो रिएक्शन कैसी है आपकी बैकवर्ड डायरेक्शन में, वो एक्सो है। अब आपको आना कहाँ है, पिंक कलर, पिंक कलर यानी कि बैकवर्ड, अब बैकवर्ड के लिए बोलो क्या चाहिए होगा, हाई टेम्परेचर, बस खत्म। तो अगर आप रिएक्शन मिक्सचर को जो भी है आप लोगों का, अगर आप इसको ठंडा करोगे, मतलब आप इसको बर्फ के माहौल में रखोगे, ठीक है, आपने उस बीकर के आजू बाजू में बर्फ रख दी, तो बर्फ रखने से आपको क्या हो जाएगा, आ, आपका जो मिक्सचर है, ठीक है, वो ब्लू कलर का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, और उसके बाद आपको अदरवाइज वो पिंक कलर का हो जाएगा। अच्छा मैंने उल्टा बोल दिया क्या? नहीं नहीं, अरे मैंने यहाँ उल्टा लिख दिया, सॉरी। टेम्परेचर डिक्रीज होगा, एक्सो को तो कम टेम्परेचर चाहिए ना, हाँ एक्सो को तो कम टेम्परेचर चाहिए, तो देयरफॉर आप जितना कम टेम्परेचर करोगे आपको उतना पिंक कलर मिलेगा, और जितना हाई टेम्परेचर करोगे आपको क्या मिलेगा, ब्लू कलर। हाई टेम्परेचर भी आप ऐसा भी कह सकते हो रूम टेम्परेचर। तो ये था हमारा Le Chatelier's principle. Trust me, कोई भी कठिन नहीं है, आप खुद के लेवल पर चीज़ों को एक बार रिवाइज करो।
रूल्स ज़्यादा अपनी कॉपी में खिचड़ा खचड़ी करके नहीं लिखना, जो मैंने पूरी थेरी लिखी है डजेंट मीन्स कि आप अपनी कॉपी में थेरी लिखोगे। और अगर लिख भी रहे हो तो Le Chatelier Principle खत्म हो जाने के बाद एक हेडिंग डालना नोट और उस पूरी पढ़ाई गई बातों को समराइज करके कुछ पॉइंट्स में आप लिख लेना, ठीक है? और वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और जितने चीज़ों को लॉजिकल सोचोगे उतना अच्छा रहेगा। थोड़े बहुत मैं न्यूमेरिकल्स करके बता देती हूँ Le Chatelier Principle के, और बाकी फिर तुम लोगों को होमवर्क में वो मैं दूँगी, ठीक है? और आंसर की भी मैं उसी के नीचे शेयर कर दूँगी इनकेस अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन डाउट रहेगा तो वो तभी के तभी बता देना मैसेज करके, और आज के आज ही ये काम खत्म कर लेना, क्योंकि Le Chatelier Principle ऐसा है कि एक बार करके देख लो जम रहा है कि नहीं जम रहा है, और बार बार इसको समय के साथ साथ रिवाइज करते रहना। देखो इसमें अच्छा और भी केसेस थे, मैंने लिखे नहीं है, चलो लिख लेंगे उनको एक एक करके। एक रिएक्शन दी हुई है, ध्यान से पढ़ें, ये plus one eighty nine point four kilo joule यहाँ लिखा है, तो अगर ये चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है तो इसका मतलब पहले आप समझो क्या है, बताओ रिएक्शन एंडो है कि एक्सो है? आ जाओ अपने चार्ट में आ जाओ, ऊपर लिखवा के दिया है तुम्हें चार्ट, तुम्हें वो चीज़ें याद रखनी है बाद में। तो ये रिएक्शन आपकी एक्सो है। चलो तो सबसे पहले तो मुझको ये समझ में आ गया कि मेरी को जो रिएक्शन दी गई है, मेरी रिएक्शन खुद एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि अगर मैं रिएक्शन को फॉरवर्ड डायरेक्शन में लेकर जाऊँगी तो वो एक्सोथर्मिक है। अच्छा, अब बोल रहा है कि अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो क्या होगा। सुनो, मेरी रिएक्शन एक एक्सोथर्मिक है और वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्सोथर्मिक है, और एक्सोथर्मिक को लो टेम्परेचर चाहिए होता है, तो आप लो टेम्परेचर रखोगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी। बट क्वेश्चन वाला तो बोल रहा है कि टेम्परेचर को इंक्रीज करो, वो तो उल्टा करने को बोल रहा है। इसका मतलब केस वन के हिसाब से रिएक्शन कैसी जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन। खत्म, बस सिंपल सी चीज थी। अच्छा, इसके अपन और केसेस लगे तो बना लेते हैं, और केसेस फिफ्थ केस यहाँ पे बना लेते हैं। अगर आपने वॉल्यूम को इंक्रीज किया तो क्या होगा, सिक्स्थ केस बना लेते हैं। आपने H two sorry helium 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 को आपने ऐड किया है कांस्टेंट वॉल्यूम पे तो क्या होगा, ठीक है। अच्छा, सेवेंथ केस इसका एक और बना लेते हैं। आपने H2 को ऐड किया है किस पे, कांस्टेंट प्रेशर पे। ये देखो एक एक केस। तो पहले तो साफ साफ देखो जो केसेस फटाफट सॉल्व होते हैं। इस रिएक्शन का पहले डेल्टा एन जी निकाल लेते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो डेल्टा एन जी है वो आता है आप लोगों का टू माइनस थ्री यानी कि माइनस वन, यानी कि डेल्टा एन जी आपका लेस देन जीरो है, ठीक है। तो लेस देन जीरो है, ओके। इस पे बात करते हैं। तो जब जब डेल्टा एन जी की वैल्यू लेस देन जीरो होती है, वॉल्यूम और आपके क्यू का डायरेक्ट रिलेशनशिप चलता है, और ठीक है, और प्रेशर और आपके क्यू का ये भी कैसा, ये कैसा रिलेशनशिप चलता है? इनवर्स में। अब सोचो, क्वेश्चन में बोल रहा है प्रेशर को डिक्रीज करो, ठीक है, ऐसा वो कह रहा है। तो अगर तुम प्रेशर को डिक्रीज करोगे तो क्यू ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि इनवर्स रिलेशनशिप है ना। अच्छा, अगर क्यू इंक्रीज हो गया तो किससे इंक्रीज हुआ? किससे इंक्रीज हुआ? वो के से इंक्रीज हो गया, ठीक है। और रिएक्शन क्वोशेंट का जो वीडियो बनाया गया था उसमें बताया था कि जब भी क्यू भाग जाता है आगे के से तो उसको पीछे उसकी चोटी पकड़ के लाना पड़ता है, यानी कि जब भी क्यू ग्रेटर देन आपका क्या कहते हैं के होता है तो ऐसे केस में रिएक्शन को कैसा शिफ्ट मिलता है? बैकवर्ड शिफ्ट मिलता है, ठीक है। तो यानी कि आपका केस नंबर तीन भी कैसा है? बैकवर्ड शिफ्ट वाला है। वन भी बैकवर्ड शिफ्ट का है और आपका केस नंबर तीन भी बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। समझ गए प्रेशर का? ठीक है। अब यहाँ पे केस नंबर पांच में वॉल्यूम इंक्रीज वाला केस बोला है, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं साथ ही साथ में। तो देखो वॉल्यूम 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 ये रहा, ठीक है। वॉल्यूम और क्यू का डायरेक्ट रिलेशनशिप है। क्वेश्चन वाला बोल रहा है भाई वॉल्यूम को तो इंक्रीज कर, तो मैं बोलती हूँ ठीक है वॉल्यूम इंक्रीज करूंगी तो क्यू भी इंक्रीज होगा, क्योंकि रिलेशनशिप डायरेक्ट है। जैसा जैसा वॉल्यूम करेगा वैसा वैसा क्यू करेगा। अब क्यू इंक्रीज हो गया, अरे किससे इंक्रीज हुआ? क्यू आप लोगों का इंक्रीज हो गया किससे? आप लोगों के के से। और अगेन वही सेम चीज फिर से रिपीट करनी अच्छी नहीं लगती है कि जब जब आप लोगों का क्यू के से आगे भाग जाएगा तब तब रिएक्शन को चोटी खींचकर उसकी कहाँ लाना पड़ेगा? बैकवर्ड लाना पड़ेगा। तो ये भी बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। अच्छा, केस नंबर सिक्स तो देखो सॉल्व करने की नीड ही नहीं है। जब भी इनर्ट गैस का एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पे किया जाता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे किसी भी प्रकार का कोई भी शिफ्ट नहीं होता है, ठीक है ना, कोई भी शिफ्ट नहीं होता है। तो ये क्वेश्चन तो वैसे ही सॉल्व हो गया। अच्छा, अब आगे, अच्छा ये केस में रिपीट कर दिया है, देखो मैंने ये वाला केस और ये वाला केस रिपीट कर दिया है, ठीक है। कांस्टेंट प्रेशर वाले पे आते हैं। आज ही हमने पढ़ा है कि अगर आपको कांस्टेंट प्रेशर के लिए अगर आपको कुछ नियम बनाने हो तो मैंने क्या कहा था, जो नियम वॉल्यूम के लिए लगेंगे वही सेम नियम कांस्टेंट प्रेशर वाले केस के लिए भी लगेंगे। तो वॉल्यूम वाला तो यार ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हो, वॉल्यूम वाले के लिए क्या सॉल्व करके निकाले हो कि जो डायरेक्शन है वो आप लोगों का क्या हो जाएगा, बैकवर्ड शिफ्ट होगा। बैकवर्ड शिफ्ट निकाला है ना आप लोगों ने, कैसा होगा लिखा है ना वहां पे, हाँ ठीक है। तो इसका मतलब वॉल्यूम के लिए बैकवर्ड शिफ्ट हो रहा है तो कांस्टेंट प्रेशर वाले केस के लिए भी वो क्या होगा, बैकवर्ड ही शिफ्ट होगा। खत्म। अच्छा, अब एक सेकेंड केस बच गया है, concentration of SO2 is increased. पहले देखो SO2 कौन है, SO2 reactant है, रिएक्टेंट को बढ़ाने से डायरेक्शन फॉरवर्ड जाता है, तो ये हो गया आपका एक फॉरवर्ड शिफ्ट वाला केस।
ठीक है। अच्छा लगे तो अपन इस चीज को एडिट करके यहाँ पे एक कोई दूसरा केस डाल देते हैं कि कैटलिस्ट is added. अगर इस रिएक्शन में हमने कैटलिस्ट को ऐड किया तो तुम्हें तो पता है कि कैटलिस्ट के ऐड करने से इक्विलिब्रियम को कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इक्विलिब्रियम में कोई शिफ्ट नहीं होगा। क्यों शिफ्ट होने के बाद भी छोड़ो यार, वो तो अनअफेक्टेड रह जाता है, तो कोई भी शिफ्ट नहीं। तो ये एक क्वेश्चन था और उस एक क्वेश्चन से तुम्हारे सारे दुख का निवारण हो गया है। ठीक है, ये एक क्वेश्चन मेरे हिसाब से पूरा सफिशिएंट है पूरी Le Chatelier's Principle को समझने के लिए। ठीक है, I just don't think इसमें और क्वेश्चंस की नीड है। एक खाली और कर लेते हैं। ये आपको बोला गया है कि डाईहाइड्रोजन गैस को हम नेचुरल गैस से बना रहे हैं, बाबा ब्ला एंड ब्ला, अ, नीचे एक रिएक्शन दी हुई है, अ, जो मेरे बिल्कुल भी काम की नहीं है। हाँ, बस क्वेश्चन में इतनी इंफॉर्मेशन काम की है कि ये रिएक्शन मेरी एंडोथर्मिक है, खत्म। अब अगर वो रिएक्शन एंडोथर्मिक है तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में एंडोथर्मिक है, यानी कि जब आप इन दोनों से जब आप यहाँ जाने की कोशिश कर रहे हो then it is endothermic. अगर आप इन दोनों से यहाँ आने की कोशिश करोगे then it will be exothermic. ठीक है, ओके। केपी इस क्वेश्चन का लिखने को बोला है। ओ my God, ये तो बहुत ही इजी पार्ट हो गया। पहला केपी बोलो क्या हो जाएगा, it will be pressure of carbon monoxide और इधर प्रेशर ऑफ एच टू, ऊपर में आ जाएगा क्यू, यहाँ पे आ जाएगा pressure of C H four, अच्छा और यहाँ पे pressure of H two O लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? सबसे पहला लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे केपी एच टू ओ लिखेंगे, क्योंकि एच टू ओ जब लिक्विड स्टेट में होता है मूर्खों तब इग्नोर करने का, नहीं तो अभी मेरे को पता है तुम में से कोई एक इंसान डाउट भेजेगा, आपने तो बोला था कि एच टू ओ को जब रिएक्टेंट साइड में आए तो इग्नोर करना, बिल्कुल बोला था, लेकिन H two O liquid state में होना चाहिए ना, आप फिजिकल स्टेट पढ़ो क्या लिखी हुई है, गैस, तो मैं क्यों इग्नोर करूँगी, गैसेस को थोड़ी ना इग्नोर करना है हमको जो इसको इग्नोर कर देंगे, है ना। इसीलिए ये वो एक पॉइंट था जहाँ पे एक इंसान से गलती हो सकती है। B, how will the value of KP and composition of equilibrium mixture be affected. अच्छा, बी के कुछ केसेस बनाने को बोले हैं, ओके। तो पहला केस बोल रहा है इंक्रीजिंग दी प्रेशर। सबसे पहले प्रेशर वॉल्यूम जहाँ दिखे डेल्टा एनजी कैलकुलेट कर लो। तो कोने में हम इसका डेल्टा एनजी निकाल लेते हैं। So delta NG product side में तो देखो गेशियस स्टोक्योमेट्री चार है और रिएक्टेंट साइड में गेशियस स्टोक्योमेट्री मात्र दो है, तो डेल्टा एनजी की वैल्यू टू आई जो कि ग्रेटर देन जीरो है। और जब जब आपका delta NG greater than zero आएगा तब तब क्या होगा, तब तब आप लोगों का जो प्रेशर है उसका रिलेशनशिप के या फिर क्यू के साथ डायरेक्ट होगा।
कैसा होगा? डायरेक्ट होगा, ठीक है, डायरेक्ट होगा। अच्छा, क्वेश्चन में प्रेशर को इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं, तो अगर प्रेशर को इंक्रीज किया तो तुम्हारा क्यू भी इंक्रीज होगा। क्यू किससे इंक्रीज होगा? क्यू आप लोगों के के से इंक्रीज होगा। और जब जब आपका क्यू इंक्रीज होकर आगे भाग जाए तो ऐसे में हम लोगों को उसको पीछे खींच के लाना पड़ता है। So therefore reaction will shift in which direction? Backward direction, या फिर कह सकते हो लेफ्ट साइड। ठीक है, खत्म। थर्ड केस पे तो यार कोई बातचीत करने की नीड ही नहीं है। कैटलिस्ट के बारे में बोल रहा है तो कैटलिस्ट के बारे में क्या बोलना, नो चेंज, या फिर कह सकते हो नो शिफ्ट, इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब ही नहीं होती वो तो। अच्छा, सेकंड में आते हैं इंक्रीजिंग दी टेम्परेचर। अब सुनो, आपको क्वेश्चन में पहले ही बता के रखा है कि आपकी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में गई है, सॉरी एंडोथर्मिक है, वो भी फॉरवर्ड डायरेक्शन में। एंडोथर्मिक को क्या चाहिए? एंडोथर्मिक को हाई टेम्परेचर चाहिए, है ना, एंडोथर्मिक को हाई टेम्परेचर चाहिए। और आप टेम्परेचर दे भी रहे हो तो अगर आपने टेम्परेचर दिया तो डायरेक्शन फॉरवर्ड भागेगी। सो देयरफॉर क्योंकि आपने हाई टेम्परेचर की बात की है, सो रिएक्शन, अ, आप लोगों की, अ, क्या कहते हैं, फॉरवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगी। एक मिनट, अ, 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 हाँ ठीक है, बस खत्म। तो ये फॉरवर्ड शिफ्ट है और कुछ भी नहीं इसमें, ठीक है, डन। अच्छा, तो अब एक और में आ जाते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट लग रहा है मुझको थोड़ा। Which of the following condition is unfavourable, question ही नहीं आया इसमें तो पूरा का पूरा। दो मिनट, कोई बात नहीं, अपन इस क्वेश्चन को ही एडिट कर लेते हैं, हटा दो। ये तुम्हें एक रिएक्शन दी हुई है, इस रिएक्शन में, आ, तुम मुझे ये बताओ कि आप वर्कआउट करो जरा, work out the conditions for, work out the conditions for maximum yield of ammonia, ताकि अमोनिया का मैक्सिमम प्रोडक्शन हो सके। आप इसके बारे में बताइए। तो चलिए सोचते हैं इसके बारे में। तो देखो, अमोनिया पहले तो है कहाँ? राइट साइड में, ओके। तो यानी कि अगर आपको मैक्सिमम यील्ड ऑफ अमोनिया के बारे में बात चाहिए, यानी कि वो बेसिकली आपसे फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने की बात कह रहा है, ठीक है। उसके भाषा से कंफ्यूज मत हुआ करो, वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने की बात कह रहा है। अच्छा, ये पहली बात समझ में आ गई। दूसरी, यहाँ पे plus ninety two point three kilo joule है, it means ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है in forward direction, forward direction में ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। अब सबसे पहली बात टेम्परेचर पे बात कर लो। अगर कोई रिएक्शन फॉरवर्ड जाना है और वो एक्सो है, तो इसका मतलब आपको उस रिएक्शन का टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा, ठीक है। उसको आपको, आपको उसका टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। तो पहला यहाँ पे जो चलेगा वो चलेगा नियम कि आपको इसका टेम्परेचर डिक्रीज करना पड़ेगा। ये लो, ये हो गया।
कैटलिस्ट पे तो बात आ, वैसे तो देखो कैटलिस्ट एक्चुअली में रिएक्शन के इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब नहीं करता बट वो रिएक्शन की स्पीड बढ़ा देता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप एक पॉइंट और लिखोगे एडिशन ऑफ़ कैटलिस्ट बल्कि इसमें अभी तुम लोगों को जो एक डी ब्लॉक एलिमेंट का कैटालिटिक प्रॉपर्टी का वीडियो अपलोड हुआ था, उसमें इस प्रोसेस को पहली बात तो अमोनिया फॉर्मेशन की प्रोसेस को हेबर्स प्रोसेस कहते हैं। उस प्रोसेस का जो कैटलिस्ट है ना, उस कैटलिस्ट का नाम भी वहाँ लिखा हुआ है। अदरवाइज़ पी ब्लॉक में तुम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ोगे पढ़ोगे। सी पार्ट में आ जाते हैं। सी पार्ट क्या है? सी पार्ट है कि प्रेशर और वॉल्यूम का क्या असर पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का हमने डेल्टा एन जी निकाला। तो यहाँ पे अगर आप इसका डेल्टा एन जी कैलकुलेट करो तो delta N G less than zero आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। अब जब जब delta N G less than zero आता है तो वॉल्यूम का क्यू के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप और पी के साथ इनवर्स का रिलेशनशिप होता है। सोचो, आप रिएक्शन को फॉरवर्ड ले जाना चाहते हो, फॉरवर्ड फॉरवर्ड रिएक्शन कब जाएगी? कोई भी रिएक्शन फॉरवर्ड कब जाएगी? कहाँ लिखूं कहाँ लिखूं? यहाँ लिख देती हूँ छोटे में ही। कोई भी रिएक्शन फॉरवर्ड कब जाएगी? कोई भी रिएक्शन फॉरवर्ड तब जाएगी जब उसका क्यू उसके के से छोटा है है ना? अच्छा अब क्यू छोटा कब आएगा? जब हम वॉल्यूम को छोटा ले लेंगे, क्योंकि वॉल्यूम और क्यू का डायरेक्ट रिलेशनशिप है तो वॉल्यूम को डिक्रीज कर दो। तो वॉल्यूम को तुमने डिक्रीज किया तो तुम्हारे वॉल्यूम को डिक्रीज करने से आपका क्या होगा? रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी। वॉल्यूम को डिक्रीज कर दो, या फिर दूसरी भाषा में आप ये कह सकते हो कि रिएक्शन में प्रेशर को इंक्रीज कर दो, ठीक है? इसीलिए ये रिएक्शन हाई प्रेशर पे होती है, ठीक है? अच्छा पांचवी चीज अपन इसके बारे में क्या लिख सकते हैं? पांचवी चीज इसमें ये लिख सकते हैं कि रिएक्शन में आप क्या करो, जैसे जैसे NH3 बनता जा रहा है आप NH3 की कंसंट्रेशन को डिक्रीज करते जाओ, आप ये लिख सकते हो। या फिर छठवीं चीज आप ये लिख सकते हो कि N2 और H2 क्योंकि आप प्रोडक्ट में सॉरी रिएक्टेंट है तो आप इसकी कंसंट्रेशन को बढ़ाते जाओ, एक ये चीज लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से तुम लोग हेबर्स प्रोसेस में यानी कि अमोनिया फॉर्मेशन में, ठीक है, आप क्या कर सकते हो, उसकी क्वांटिटी को इंक्रीज कर सकते हो NH3 की फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए। तो ये था वो तरीका, ठीक है। तो इस तरीके से ही सवाल छोटे छोटे क्रिएट किए जाते हैं। अब जैसे एक सवाल और ये भी है, बट ये तुम अपने लिए रखो, इसको मैं नहीं करती हूँ। हाँ, ये सवाल तुम्हारे लिए है। इस रिएक्शन का तुम्हें इक्विलिब्रियम केसी दिया हुआ है, डिकम्पोजिशन दिया हुआ है, उसका कितना हीट वीट निकल रही है वो सब दिया है, ठीक है। ये पार्ट आपको दिया हुआ है। अच्छा, सी के कितने पार्ट्स हैं? तीन पार्ट्स हैं। हाँ, ये वाला क्वेश्चन तुम अपने होमवर्क के लिए रखो और बाकी के क्वेश्चंस मैं अभी ग्रुप में डाल देती हूँ। तो यहाँ पे हमारा Le Chatelier's Principle समाप्त होता है।
और कल जो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे बहुत ही शॉर्ट सा रहेगा, उसमें applications of Le Chatelier's principle रहेगा और अगेन कुछ केमिकल इक्विलिब्रियम से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स रहेंगे, ठीक है। मैं कोशिश करूंगी कि हर एक टाइप का न्यूमेरिकल जैसे अभी तक कराया है थोड़े बहुत और करा दिए जाए, ताकि जब तुम अटेम्प्ट करते हो तो अटेम्प्ट करते वक्त तुम्हें दिक्कत ना हो। या फिर ये भी किया जा सकता, नहीं चलो ठीक है।